नमस्कार, मैं हूं Dibang, आप देख रहे हैं Ground Zero. आज वो चुनाव क्षेत्र जिसे प्रधानमंत्रियों का क्षेत्र कहा जाता है, यहीं से चुनाव जीतकर जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बने। नेहरू और इंदिरा गांधी का जन्म यहीं पर हुआ। वी पी सिंह यहां से दो बार चुनाव जीते। चंद्रशेखर यहीं यूनिवर्सिटी में पढ़े, Allahabad. यहीं अमर शहीद क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद की याद दिलाता हुआ अल्फ्रेड पार्क है तो आनंद भवन भी। इतने महत्वपूर्ण लोग और घटनाएं इस शहर से जुड़ी रहीं, लेकिन इसकी हालत वैसी ही है जैसा कि साठ के दशक में मशहूर हिंदी के लेखक कमलेश्वर ने लिखा, उदास और छितराया हुआ शहर जहां जिंदगी धीरे धीरे सरकती है। इस बार यहां मुख्य मुकाबला समाजवादी पार्टी के रेवती रमन सिंह, बी एस पी की केशरी देवी पटेल, बी जे पी के श्यामाचरण गुप्ता और कांग्रेस के नंद गोपाल गुप्ता के बीच है। आम आदमी पार्टी की तरफ से लाल बहादुर शास्त्री के पोते आदर्श शास्त्री यहां मैदान में हैं। Ground Zero में इस समय मेरे साथ हैं रेवती रमन सिंह, जो उम्मीदवार हैं Allahabad से, समाजवादी पार्टी के मौजूदा सांसद हैं। ये बताइए कि इस बार बड़ा मुद्दा क्या है यहाँ पर? चलते जाइए
बड़ा मुद्दा है विकास, डेवलपमेंट।
जी। पर आप जब विकास की बात करते हैं तो विकास तो इस समय विकास का जो नारा लगा रहे हैं वो तो सिर्फ नरेंद्र मोदी लगा रहे हैं,
नरेंद्र मोदी जहां लगा रहे होंगे लगा रहे होंगे, Allahabad में नरेंद्र मोदी का कुछ नहीं है। He has not done a iota of thing, कोई काम उन्होंने किया नहीं है और न उनसे कोई उम्मीद है यहाँ, है ना।
पर विकास का नारा वही लगा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पूरे देश की आ, हालत बदलेंगे।
वो तो कह रहे हैं कि सब बेरोजगारों को नौकरी दे देंगे, वो तो कांग्रेस ने भी कहा था।
जी।
ये खोखला नारा लगाने से कोई बात होने वाली नहीं है।
हाँ।
नरेंद्र मोदी और कांग्रेस दोनों की सरकार नहीं बनेगी, दोनों की सरकार नहीं बनेगी, अब ती, तीसरे मोर्चे की सरकार बनेगी।
हाँ, सही कि जिस तरह के बयान आपके नेताजी दे रहे हैं, पर क्या आपको लगता है कि जो उन्होंने बात कही मायावती के बारे में और उसके बाद ये कहा जाना चाहिए ये चुनाव में?
नहीं, it can be a it can be a slip of tongue. उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं कही जो कि उनको बुरी लगनी चाहिए। He has not said something which is,
तो आपको क्यों लगता है कि मायावती ने कहा कि भाई उनको जाके आगरा में इलाज करवाना चाहिए?
अब ये तो मायावती जी की अपनी सोच है, लेकिन
हाँ, तो मतलब कुछ तो कहा होगा कि वो इतनी गंभीरता से और इतने गुस्से से इस तरह से अपनी बात को रख रही हैं।
वो तो हर बात में गुस्सा होती रहती है, उनका कोई एक इसी बात पर नहीं है। वो तो जब से गठबंधन हुआ था सपा बसपा का, तब से ही उनको गुस्सा है मुलायम सिंह जी से।
हाँ।
लेकिन मुलायम सिंह जी शालीनता से बात करते हैं और ख़ास तौर से औरतों के बारे में कभी हमने ऐसा नहीं देखा कि मुलायम सिंह जी कोई बेतुकी बात करें।
क्या आपको लगता है कि जो ये बात हो रही है कि देश भर में एक मोदी की लहर है, क्या इस तरह की लहर उत्तर प्रदेश में आपके क्षेत्र में आपको दिखती है?
अच्छा, आप पब्लिक से पूछो ज़्यादा बेहतर रहेगी। हमको हमको तो नहीं लगता कि कोई लहर है, कोई लहर हमको नहीं लगता।
आपको क्या लगता है? मतलब
और अगर है लहर तो आप पब्लिक से पूछ लो, ये हमारे वर्कर नहीं है, the people standing है।
जी, ये ये बताइए कि ये बताइए कि आपके जो विरोधी हैं उसमें आपका मुख्य विरोधी कौन है?
यहाँ पर देखिए, कहीं कहीं फाइट भाजपा से है, कहीं फाइट बसपा से है, but they are far behind, बहुत हमसे पीछे।
हाँ,
एक बात ये अलबत्त इन लोगों ने कह दिया, बहुत से थैली शाह, all the three candidates
सब थैली शाह हैं, मतलब पैसा बांट रहे हैं।
सब थैली शाह, पैसा बांट रहे, खुलेआम बांट रहे हैं।
हाँ
एक मैं ही हूँ जो पॉलिटिकल आदमी हूँ, राजनीतिक आदमी हूँ, इन लोग सब गैर राजनीतिक आदमी हैं।
हाँ, तो फिर तो थैली के आगे तो जीत नहीं सकता और कोई, थैली जीतती है हर बार।
ये तो जनता फैसला कर देगी, आप देख लीजिएगा सोलह साल सोलह तारीख को जनता वही फैसला करती है। थैली शाह अगर ऐसे ही होता, मैं एक एक आपको एग्जाम्पल दूंगा।
जी।
टाटा लड़ रहे थे मुंबई से, टाटा से बड़े कोई थैली शाह नहीं हो सकते, लेकिन टाटा से जॉर्ज फर्नांडिस सोशलिस्ट उम्मीदवार लड़ रहे थे, लेकिन जॉर्ज जॉर्ज अरे आपको क्यों नहीं मालूम होगा, जॉर्ज फर्नांडिस ने टाटा को मुंबई में हरा दिया, तो फिर टाटा से बड़ा कोई थैली शाह थोड़ी नहीं है।
हाँ। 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 हाँ, मालूम है मेरे को। हाँ। हाँ। रेवती रमन सिंह जो मौजूदा सांसद हैं Allahabad से, वो कह रहे हैं कि उनको इस बार भी समर्थन मिलेगा, उन्हें विश्वास है। हालांकि विरोधी ऐसा नहीं मानते हैं कि उनको वोट उनके काम पर मिलेगा। Ground Zero में इस समय मेरे साथ बी एस पी उम्मीदवार केसरी देवी जी हैं। ये बताइए कि आपको क्यों वोट दें लोग, क्या वजह है?
स्थानीय स्तर पर यहाँ जो सांसद हैं दस साल से, पहले तो चालीस साल से राजनीति कर रहे हैं, इतनी गुंडई है ज़बरदस्त कि यहाँ पे कोई सुरक्षित नहीं है।
हाँ।
विकास कार्य का तो कहीं नाम नहीं है, नामो निशान नहीं है। यहाँ पे महिलाएं भी असुरक्षित हैं, इसलिए ज़्यादातर तो गुंडई हावी है यहाँ पे।
हाँ। हाँ।
पुलिस प्रशासन के बल पर पूरी राजनीति यहाँ पे हो रही है।
तो ये तो एक तरीके से आरोप प्रत्यारोप का खेल है, क्योंकि जो मौजूदा सांसद हैं समाजवादी पार्टी के, वो ये कहते हैं कि आप भी यहाँ चेयरमैन रही और भ्रष्टाचार रहा और आपने इतना बड़ा घर बना लिया और दुनिया भर की वो बातें करते हैं। तो वो वो लगता है कि ये जो एक समाजवादी पार्टी और जो हम दिल्ली से देखते हैं समाजवादी पार्टी और बी एस पी के जो आपसी तू तू मैं में चल रही, क्या ये वो उसका हिस्सा है?
हाँ हाँ, हम बताते हैं ना। एक चीज़ मैं बता दूं, सांसद जी जब पहला चुनाव लड़े हैं तो जमीन बेचकर लड़े हैं। आज सांसद जी इतनी बड़ी कोठी राजापुर से लेकर के हजारों करोड़ का यहाँ से नोएडा तक कि बना लिए हैं, तो ये कहाँ से कमाए हैं, पहले ये अपना जवाब दें हमें।
पर आप ये बताइए कि बहन मायावती कैसे लड़ेंगी? दिल्ली में जाने के लिए तो दो सौ बहत्तर सीटें आपको चाहिए, कहाँ से आएंगी वो सीटें? आप तो लड़ ही नहीं रहे हैं उतनी सीटें कुल मिलाकर, तो कैसे आप सोचते हैं कि वो प्रधानमंत्री बनेंगी? उसका उसका क्या फॉर्मूला है, क्या रास्ता है?
बिना हमारी बहन जी के किसी की सरकार नहीं बनेगी।
नहीं, आपको क्या लगता है कि कितनी आप सीटें दिल्ली में, UP में निकालेंगे कि आप दिल्ली पर इस तरह का कब्जा कर सकें?
नहीं, अभी तो अभी तो अभी तो हम लोग कर रहे हैं कि लगभग साठ सीटें हमारी निकलेंगी और हम भारी पैमाने पे लड़ रहे हैं हर सीटों पर।
हाँ हाँ,
विधानसभा में भी आप लोगों ने देखा है कि बहुत थोड़े थोड़े वोटों से हमारे लोगों ने हारा है, तो उसी तरह इसमें भी है।
इस बार ये जो आपकी जो एमपी वाली सीट है, लोकसभा की सीट है, उसमें आपका मुख्य मुकाबला किसके साथ आप मानती हैं?
इस बार हमारा मुकाबला है तो बीजेपी से ही।
हाँ
हाँ, हमारा मुकाबला बीजेपी से है और ये समाजवादी पार्टी तीसरे स्थान पे जाएगी।
हाँ, इस पर तो आपके जो विरोधी हैं समाजवादी पार्टी के, वो तो कह रहे हैं कि भाई ये सब लोग थैली शाह हैं, ये सबके पास थैलियां हैं, थैलियां बांट रहे हैं और खुलेआम बांट रहे हैं, और इसीलिए उनका जो है काम आसान हो जाता है क्योंकि वो थैली नहीं बांट रहे हैं, वो काम करते हैं।
वो गुंडाई करते हैं। वोट के दिन आप देखिए, यहाँ पे वोट के दिन का नज़ारा अगर आप देख लेंगे तो वहाँ कोई वोट नहीं कैप्चर होता है। यहाँ पे यहाँ पे गांव कैप्चर होता है और सांसद जी के गुंडे गांव कैप्चर करते हैं। यहाँ की तो हमें लगता है स्थितियों को देखना चाहिए।
या केसरी देवी जो बी एस पी के उम्मीदवार हैं, उनको लगता है कि इस बार उनकी यहाँ से जीत होगी और वो मान रहे हैं कि उनका जो मुख्य मुकाबला है यहाँ पर वो बीजेपी से है। Ground Zero में इस समय हमारे साथ हैं बीजेपी के उम्मीदवार श्यामाचरण गुप्ता, आपका स्वागत है। ये बताइए कि बड़ा मुद्दा क्या है इस बार?
धन्यवाद।
हाँ
हमारे Allahabad में आज तक औद्योगिक विकास शून्य है।
हम्म
यहाँ पर छोटे छोटे बड़े बड़े उद्योग धंधों की कमी है और यहाँ पर कुछ धंधे आए भी
हाँ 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 बोलते जाइए।
यहाँ पर कुछ उद्योग धंधे आए भी तो वो बंद होने के कगार में है।
हाँ,
इसलिए हमारा Allahabad का सबसे बड़ा मुद्दा ये है,
तो आप उद्योग मिलाकर जो सबसे बड़ा इस समय मुद्दा बीजेपी के लिए है, सबसे बड़ा जो आपके लिए एक तरीके से पासपोर्ट है, वो ये है कि मोदी उम्मीदवार हैं प्रधानमंत्री पद के।
इसमें तो कोई संदेह नहीं, मोदी जी के नाम पर तो लहर है और मोदी जी के नाम पर लोग वोट देना चाहते हैं। मोदी जी के नाम पर बड़ा भारी विश्वास लोगों के अंदर है कि मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे तो बहुत बड़ा काम होगा, बहुत बड़ा विकास होगा।
पर एक पर श्यामाचरण जी के साथ एक मुश्किल ये है कि वो कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, वो कई पार्टियों में घूमते रहते हैं।
नहीं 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 नहीं, कहीं कभी नहीं, कहीं पार्टियों में गया हूँ मैं, हमेशा भाजपा में रहा हूँ।
आप समाजवादी पार्टी की तरफ से आपको टिकट मिला, फिर आप उधर चले गए,
मैं मैं आप सही कह रहे हैं, लेकिन मेरा जन्म भाजपा में हुआ है, मेरा परिवार भाजपा ही है, मेरे पिताजी भाजपा ही है।
तो बीच में आप टहलने कहाँ चले गए थे?
अरे टहलने के लिए कौन मॉर्निंग वॉक नहीं करता है? सब लोग मॉर्निंग वॉक करते हैं, मैं भी मॉर्निंग वॉक कर लेता हूँ।
मॉर्निंग वॉक करने चले गए। अच्छा, ये बताइए ये बताइए कि क्या आपको लगता है कि उसकी वजह से कुछ लोग जो बीजेपी में हैं वो अब आपके साथ उतने मन से नहीं है जितना उनको होना चाहिए था।
सुबह टहलने नहीं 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 सौ नहीं एक सौ दस प्रतिशत लोग भाजपाई लोग मन से मेरी मदद कर रहे हैं।
आपका जो मुख्य मुकाबला है इस बार, वो आपको क्या लगता है कि किससे है?
मेरा मुख्य मुकाबला तो समाजवादी पार्टी से है, इसमें दो राय नहीं है।
अच्छा,
समाजवादी पार्टी से मुकाबला है और कांग्रेस और ये बहुजन समाज पार्टी ये पीछे है।
समाजवादी पार्टी के जो आपके विरोधी हैं वो कहते हैं कि ये तो थैली शाह हैं, ये थैली से जीतते हैं।
हाँ, मैं मैं समाजवादियों से बड़ा थैली शाह नहीं हूँ। समाजवादियों के पास जितनी बड़ी थैलियां हैं, मेरे पास कोई समाजवादी आरोप तो लगा दे पाँच नए पैसे का, कोई कमीशन लिया हो, कोई घूस लिया हो, किसी से कोई कोई पैसे मांगे हो, कोई मुझे पैसा देता, एक भी समाजवादी सबको चुनौती देता हूँ।
श्यामाचरण जी, क्या ये गलत है कहना कि आपने कहा कि मैं किसी भी हालत में समाजवादी पार्टी को नहीं छोड़ूंगा?
मुझे छोड़ा गया है, मैं तो नहीं छोड़ रहा था, लेकिन मुझे जब छोड़ दिया तो फिर मैंने भी छोड़ दिया। पहले उन्होंने मुझे छोड़ा है, क्यों छोड़ा?
कैसे छोड़ा उन्होंने?
क्या क्या मैंने, अरे मेरी जगह में चोर, चोर और डकैतों को टिकट दे करके और वो अपना अपने को वो भला आदमी मानते हो, और मेरा टिकट काट करके अगर किसी चोर को डकैत को दिया जाए तो मेरे ऊपर आरोप लगा दिया जाएगा। अपमान किया गया मेरा, मैं अपमानित हुआ तब मैंने छोड़ा है।
क्या आपको एक बड़ी वजह लगती है कि इस बार आपकी जीत पक्की होगी?
सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत चुनाव जीतूं।
क्या वजह क्या है उसकी?
चुनाव हवा है भारतीय जनता पार्टी की, चुनाव में हवा है मोदी जी की, मोदी जी का नाम, और फिर मेरी भी अपनी अपनी छोटी बहुत थोड़ी बहुत जो इमेज है, मैंने ईमानदारी से Allahabad सेवा किया है तो मैं।
धन धन्यवाद धन्यवाद। Ground Zero में इस समय मेरे साथ कांग्रेस के उम्मीदवार नंद गोपाल गुप्ता जी। ये बताइए, कांग्रेस पार्टी चौरासी के बाद से जब अमिताभ बच्चन जीते थे उसके बाद से यहाँ कोई चुनाव जीती नहीं है लोकसभा का, उसकी क्या वजह है अगर ये बात सही है तो?
उसकी वजह यह है कि एक तो जो मोदी का जबरदस्ती का इतना मतलब प्रोपोगंडा है और
अरे उन्नीस सौ चौरासी के बाद तो मोदी अभी नहीं थे ना, मैं तो उन्नीस सौ चौरासी में जब अमिताभ बच्चन जीते थे उसके बाद बात कर रहा हूँ।
अच्छा चौरासी अच्छा आज हाँ चौरासी चौरासी के बाद क्षेत्रीय पार्टियों का जो भी आ, आ, रहा है, मतलब शेड्यूल कास्ट को लेकर के, कोई बैकवर्ड को लेकर के राजनीति करता रहा है, इससे लोग ऊब रहे हैं धीरे धीरे।
हाँ,
और दूसरा अभी हम मेरा बहुत राजनीतिक बहुत पुराना कैरियर नहीं है, मैं पहला चुनाव लड़ा तो वोट पाया पैंतीस हजार,
और आप किस पार्टी से लड़े थे वो चुनाव?
बी एस पी से लड़ा थे।
फिर आप इधर उधर क्यों टहले, कभी बी एस पी जाते हैं कभी कांग्रेस जाते हैं, टहलते क्यों हैं आप ऐसे?
हाँ नहीं नहीं टहलते नहीं है, हम बी एस पी में थे और हमेशा बी एस पी में रहते, लेकिन जो बी एस पी के सीनियर लीडर हैं और खुद जो ये प्रत्याशी है बी एस पी की, मैंने एम पी की प्रत्याशी है, इन्होंने झूठी शिकायत और कान भर करके मुझे पार्टी से निकलवाने का काम किया।
इस समय मैं Allahabad के ऐतिहासिक आनंद भवन के सामने हूँ। आज़ादी से पहले इन्हीं कमरों में लंबी लंबी चर्चाएं हुई भारत के स्वरूप के बारे में। आज भी यहाँ वो किताबें मौजूद हैं जिन्होंने हमारे नेताओं की सोच को गढ़ा, फिर वो चाहे गांधी जी की गीता की कॉपी हो या पश्चिमी लेखकों और आलोचकों की नेहरू जी की किताबें।
यहाँ कल्पना हुई एक आधुनिक गंगा जमनी तहजीब वाले भारत की। आज इक्कीसवीं सदी के एक नए भारत का एजेंडा सामने है, तो फिर पुराने सवाल ध्यान खींच रहे हैं।